श्रीमद्भगवद् गीता अध्याय 2 श्लोक 61। तानि सर्वाणि संयम्य युक्त आसीत मत्परा वशे ही यस्येन्द्रियाणि तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता। श्लोक का भावार्थ, इसका मतलब है कि जो इंसान अपनी इंद्रियों को पूरी तरह से वश में रखता है और इंद्रिय संयमन करता है और अपनी चेतना को मुझ में स्थिर कर देता है, वह मनुष्य स्थिर बुद्धि कहलाता है। सान। इस श्लोक में युक्त शब्द जुड़ना भक्ति में तल्लीनता को इंगित करता है और मतपर का अर्थ भगवान श्री कृष्ण के प्रति है। यहाँ आसीत शब्द का लाक्षणिक अर्थ स्थित या स्थिर होना है। यह कहकर कि इस दुराग्राही मन और इंद्रियों को वश में करना आवश्यक है, श्री कृष्ण अब इन्हें सुचारू रूप से नियंत्रित करने की विधि प्रकट करते हैं, जो कि भगवान की भक्ति में तल्लीनता है। वर्ड बाय वर्ड मीनिंग। तानी मतलब उन इंद्रियों को, सर्वाणी मतलब समस्त, संयम मतलब वश में करके, युक्ता मतलब लगा हुआ, आसीत मतलब स्थित होना, मत्परा मतलब मुझ में, वशे मतलब पूर्णत्या वश में, ही मतलब निश्चय ही, यस्य मतलब जिसकी, इंद्रियाणी मतलब इंद्रिया, तस्य मतलब उसकी, प्रज्ञा मतलब चेतना, प्रतिष्ठिता मतलब स्थिर। श्री।